Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Vikas31Tech। तो फ्रेंड्स, आपने यूट्यूब पर हाथ से लिखने वाली काफ़ी सारी वीडियोस देखी होंगी जिनमें आपको फेस नहीं दिखाया जाता, बस वीडियो में वॉइस होती है और एक जो हाथ होता है वो जैसे जैसे आप वीडियो में बोलते जाते हैं वैसे वैसे वो हाथ उसे लिखता जाता है। तो इस तरह की वीडियो अगर आप बनाना सीखना चाहते हैं तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूँ कि आप किस तरीके से हाथ से लिखने वाली वीडियोज़ को बना सकते हैं मोबाइल फ़ोन से ही बहुत ही आसानी से। सबसे आसान तरीका मैं आपको सिखाने वाला हूँ और आपको सिर्फ एक ही एप्लीकेशन इसमें यूज़ करनी है, उसी के अंदर हम सब कुछ कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है कि मेरे चैनल पे मैंने फ्री प्रमोशन शुरू कर रखे हैं, तो मेरी जो लास्ट वीडियो में सबसे पहले जिसका कमेंट था उनके चैनल का नाम आपको मेरी स्क्रीन के ऊपर दिखाई दे रहा होगा। तो प्लीज़ जाके इनके चैनल को चेकआउट कीजिए और इनके चैनल का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, वहाँ पर भी जाके आप इनके चैनल पर विजिट कर सकते हैं और उन्हें पूरा सपोर्ट कीजिए। तो इस वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। तो आपको हाथ से लिखने वाली जो वीडियो बनानी है उसके लिए आपको एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी जिसका नाम है kinemaster। तो आपको इसे प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है। तो मैंने डाउनलोड कर रखी है, तो मैं इसके ओपन करता हूँ इस पर क्लिक करके। तो आप देख सकते हैं आपके सामने ये होम स्क्रीन ओपन हो जाती है kinemaster की। उसके बाद आपको ये बड़ा सा प्लस का जो आइकन दिखाई दे रहा है, आपको सिंपल इसके ऊपर टैप करना है और उसके बाद आपके सामने ये रेशियो पूछेगा। तो सिक्सटीन रेशियो नाइन में हम यूट्यूब वीडियोस को बनाते हैं, ठीक है। नाइन रेशियो सिक्सटीन आप शॉर्ट्स के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो अभी हमें सिक्सटीन रेशियो नाइन लेना है और मैं पीछे एक बैकग्राउंड सेलेक्ट कर लूँगा। तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ। तो यहाँ से मैं कोई भी एक बैकग्राउंड चूज कर लेता हूँ आपको सिखाने के लिए। जैसे मैं यहाँ पे एक येलो बैकग्राउंड ले लेता हूँ, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे डन कर देंगे। उसके बाद आपके सामने ये स्क्रीन आ जाएगी, इस तरीके से खुल जाएगा। तो मैं इसे सबसे पहले यहाँ से पकड़ के इसे आगे ले आऊँगा, ठीक है, इस तरीके से आगे आ गया। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, सबसे पहले आप कुछ भी लिखना चाहते हैं वो यहाँ पे लिखना है। लेयर पे क्लिक करना है आपको। लेयर पे आप क्लिक करेंगे, काफ़ी सारे ऑप्शन आपके सामने आते हैं, मीडिया, इफेक्ट, स्टिकर, टेक्स्ट। तो हमें ये टेक्स्ट वाले पे क्लिक करना है और यहाँ पे हम कुछ भी लिख सकते हैं। यहाँ पे जैसे मैं यहाँ पे लिख देता हूँ Welcome to my channel, ठीक है, ये मैंने यहाँ पे लिख दिया। उसके बाद ओके कर दूंगा। तो यहाँ पे आप इसे पकड़ के ऊपर लेके आ सकते हैं, ठीक है। इसको थोड़ा सा बड़ा कर देंगे यहाँ से, यहाँ पे ले आएंगे इसको इस तरीके से, वेलकम टू माय चैनल। उसके बाद आप यहाँ से इसका जो फॉन्ट स्टाइल है ये चेंज कर सकते हैं। तो मैं इस ए ए पे क्लिक करूँगा और यहाँ से मैं नोटो शेरिफ बोल्ड इटैलिक इसे सिलेक्ट कर लेता हूँ। ये काफ़ी सुंदर दिखाई देता है। अभी मैं डन कर दिया तो ये आप देख सकते हैं इस तरीके से ये दिखाई देगा। थोड़ा सा साइज छोटा कर लिया, ठीक है, ये आ गया यहाँ पे। उसके बाद आप चाहें तो इसमें और भी कुछ एडिट भी कर सकते हैं और इसका यहाँ पे इन एनिमेशन आपको दिखाई दे रहा होगा। तो यहाँ पे मैं इन एनिमेशन पे क्लिक करूँगा। तो इस पे जैसे ही मैंने क्लिक करा तो आप देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन आएंगे। तो आपको इनमें से जो सिलेक्ट करना है वो है आपका सबसे नीचे आना है, वाइप राइट ढूंढना है आपको। ये वाइप राइट का ऑप्शन आ गया, आपको सिंपल इस पे क्लिक करना है। तो आप देख सकते हैं ये किस तरीके से चल रहा है, ठीक है, ये हमने सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे कुछ और टेक्स्ट लिखना है तो वो हम लिखेंगे। तो उसके लिए हमें क्या करना है, इसको थोड़ा सा आगे लेके जाना है जहाँ पे वो खत्म हो रहा है चैनल का एल, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ पे दोबारा से लेयर पे जाएंगे और यहाँ पे हम करेंगे टेक्स्ट पे क्लिक और उसके बाद हम यहाँ पे अपने चैनल का नाम लिख देंगे। जैसे मैंने अपने चैनल का लिख दिया, मैं आपको एग्जाम्पल के लिए सिखा रहा हूँ कि आप इस तरीके से कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ओके कर दूंगा। उसके बाद आप इसे भी बड़ा कर देंगे साइज को, ठीक है, यहाँ पे लिख देंगे। उसके बाद आप इसका भी फॉन्ट स्टाइल चेंज कर देंगे, ए ए पे क्लिक करके यहाँ से बोल्ड इटैलिक सेलेक्ट कर लेंगे, यहाँ पे डन कर देंगे। अब आप यहाँ पे चाहें तो इसका कलर चेंज कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे मान लो मैं वाइट ही रखूँ कलर, या मैं कोई और कलर रख लेता हूँ आपको सिखाने के लिए। जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ पे ब्लैक कलर ले लिया, डन कर दिया। उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे आप देख सकते हैं काफ़ी सारे यहाँ पे बैकग्राउंड का ऑप्शन मिल रहा है। मैंने इस बैकग्राउंड कलर पे क्लिक किया, इसको ऑन कर लिया। मैं पीछे भी इसमें कोई भी कलर भर सकता हूँ। तो यहाँ से जैसे मैंने मान लीजिए मैंने वाइट भर दिया, ठीक है, इस तरीके से। और यहाँ पे मैं इसकी आउटलाइन भी अगर दे दूँ तो यहाँ पे नीचे ऊपर देखेंगे आप, यहाँ पे आउटलाइन का ऑप्शन है, इसको भी इनेबल कर लूँगा। तो यहाँ पे मैं वाइट आउटलाइन अगर इसकी दे दूँ तो ये देख सकते हैं आप। और यहाँ पे मैं बैकग्राउंड का कलर कोई और रख लेता हूँ, जैसे बैकग्राउंड का मैं अगर रेड रख लूँ तो ये आप देख सकते हैं इस तरीके से दिखाई देगा। यहाँ से बैक कर देंगे, ठीक है, ऊपर आ जाएंगे। और इसमें भी जो इन एनिमेशन है ये यहाँ पे मैं बाहर क्लिक कर देता हूँ एक बार, ठीक है, फिर से इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे इन एनिमेशन जो है वो इसका भी हमें नीचे जाके वाइप राइट पे क्लिक करना है। तो ये वाइप राइट आ गया, इस पे क्लिक कर देंगे। इस तरीके से आप देख सकते हैं ये आएगा, ठीक है। इसके साइज को और थोड़ा बड़ा कर सकते हैं हम, तो यहाँ से पकड़ के इसको बड़ा कर देंगे इस तरीके से, इसको सेंटर में कर देंगे थोड़ा, ठीक है। यहाँ पे आगे आए, बाहर आ जाएंगे। अब और कुछ लिखना है इसमें नीचे, तो यहाँ पे आपको सिर्फ Vikas31Tech तक जाना है, एच तक, और एच के बाद आप यहाँ पे फिर से लेयर के ऊपर जाएंगे और नीचे यहाँ पे लिख देंगे text, welcome to my channel Vikas31Tech, like and subscribe, ठीक है, लाइक एंड सब्सक्राइब, यहाँ पे सब्सक्राइब की स्पेलिंग में यू छोटा कर देंगे, like and subscribe my channel, please लिख देंगे आगे, please like and subscribe, okay कर देंगे। अब इसको पकड़ के यहाँ पे नीचे ले आएंगे, इसका भी यहाँ से ए पे जाके पहले टेक्स्ट फॉन्ट जो है वो चेंज कर देंगे, बोल्ड इटैलिक, ठीक है, डन कर लेंगे। उसके बाद इसे बड़ा कर लेंगे, उसके बाद इसे बड़ा कर लेंगे यहाँ से पकड़ के, ठीक है, इस तरीके से ये हो गया, ठीक है, इस तरीके से इसे बड़ा कर लिया हमने। उसके बाद क्या करना है, इसमें भी आपको इन एनिमेशन जो लगाना है वो यहाँ पे नीचे आ जाएंगे हम, वाइप राइट ये वाला सिलेक्ट कर लेंगे, वाइप राइट, इसमें भी इस तरीके से चलेगा, प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब, ठीक है, welcome to my channel Vikas31Tech, please like and subscribe, ठीक है, इस तरीके से आप देख सकते हैं। और यहाँ पे जहाँ तक हमारा ये बैकग्राउंड ख़त्म हो रहा है हम सबको यहीं पे लेके आएंगे, लेकिन मैं आपको पहले दिखा देता हूँ ये किस तरीके से चल रहा है। तो मैं सबसे आगे आ जाता हूँ, इसे प्ले करके दिखाता हूँ। देखा आपने, तो ये यहाँ पे ख़त्म हो गया। तो हम इसके पीछे जो भी है ये इसको यहाँ से पकड़ के यहाँ तक ले आएंगे और इस नीचे वाले को भी यहाँ से पकड़ेंगे और इसे यहाँ तक मिला देंगे इस तरीके से, ठीक है। अब ये काम तो हो गया हमारा। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे जो हमारा W जो ये है इसकी स्पीड को हम थोड़ा सा और इसमें स्पीड में अब चेंज करेंगे कुछ। तो यहाँ पे सबसे पहले जो हमारा ये welcome वाला है इसके ऊपर क्लिक करेंगे और इन एनिमेशन जो हमने लिया उसमें यहाँ पे आपको ये स्पीड दिखाई दे रही होगी, तो हम इसको आगे बढ़ा देंगे, ठीक है, फुल कर देंगे हम, ठीक है। ये इस तरीके से चलेगा, ये आप देख सकते हैं, ठीक है, डन कर देंगे। ऐसे ही आगे हम Vikas31Tech पे जाएंगे, उसके भी इन एनिमेशन में जाएंगे और इसको भी हम ऐसे ही आगे कर देंगे, डन कर देंगे। उसके बाद लास्ट वाले पे जाएंगे, प्लीज़ वाले पे, और इसके भी इन एनिमेशन में जाके हम इसे यहाँ पे फुल कर देंगे। आप देख सकते हैं ऑलरेडी फुल है भी, ठीक है, इसको भी फुल ही रहने देंगे हम, डन कर देंगे, ठीक है। इसमें welcome को और थोड़ा सा बड़ा कर देते हैं, थोड़ा छोटा लग रहा था। अब ये हो गया। यहाँ पे आप चाहें तो और रेड कलर दे सकते हैं इसके बैकग्राउंड में। मैं इसका कलर और थोड़ा सा चेंज करता हूँ आपको सिखाने के लिए। बैकग्राउंड का जो कलर है वो मैं कोई और करता हूँ या नीला करके देखता हूँ। तो ये आप कोई भी कलर चेंज कर सकते हैं या बैकग्राउंड हटा भी सकते हैं, उसमें कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं है। जैसे मैं इस पर क्लिक करूँ, जैसे इस पर क्लिक करके मैं इसका ये बैकग्राउंड हटा ही देता हूँ, ठीक है, तीनों एक जैसे हो जाएंगे। यहाँ से इनेबल को हटा देंगे और ये डन कर देंगे। तो ये आप देख सकते हैं ये हो गया। अब हमें क्या करना है, हमारी वीडियो सेट हो गई। अब हमें यहाँ पे हाथ को लेके आना है। तो हाथ की एक फ़ोटो आपको यहाँ पे W, जैसे आप बनाएंगे W, तो W से जस्ट हल्का सा W बने वहीं पे आपको हाथ लगाना है वो। तो यहाँ पे हमें लेयर पे जाना है, हाथ की पिक्चर यहाँ पे डाल देनी है। तो मैं यहाँ जल्दी से डाल देता हूँ मीडिया पे क्लिक करके। तो हाथ मैंने यहाँ पे इंपोर्ट कर लिया है, ठीक है। आपको ये गूगल से आप डाउनलोड कर सकते हो इसको, इसमें कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है। इसको यहाँ पे रख के थोड़ा सा बड़ा कर देंगे इस तरीके से। यहाँ पे बड़ा कर दिया मैंने और इसमें ओवरऑल एनिमेशन मैं दे दूंगा। जैसे मैं यहाँ पे ओवरऑल एनिमेशन में से स्क्रॉल डाउन करके यहाँ पे इसे फ्लोटिंग वाला ओवरऑल देना है मुझे, तो फ्लोटिंग वाला ये इस तरीके से करेगा। उसके बाद बाहर क्लिक कर देना है। अब हमें क्या करना है, फिर से इसको सिलेक्ट करना है और यहाँ से की फ्रेम आपको दिखाई दे रहा होगा। इस की फ्रेम में क्या होता है, हमें एनिमेशन लगाना है। तो मैं सिंपल इस पर क्लिक कर दिया मैंने। अब क्या करना है, मुझे यहाँ से आगे स्क्रॉल करना है। तो मैं सिंपल सिंपल धीरे धीरे यहाँ से आगे स्क्रॉल करूँगा और माई चैनल का एल तक जाऊँगा और वहाँ पे ड्रॉप कर दूंगा। तो मैं क्या करूँगा, इस हाथ को यहाँ से पकड़ के, इस हाथ को मैंने यहाँ से पकड़ा और मैं इसको यहाँ पे लास्ट में ला के छोड़ दूंगा एल पे। यहाँ पे मैंने ड्रॉप कर दिया, ठीक है, आप देख सकते हैं। उसके बाद मैं हल्का सा और विकास का वी जो आएगा उस तक लेके जाना है अब हमें। तो यहाँ पे हमें थोड़ा सा आगे करना है, यहाँ पे ले आना है और अब इसको हमें इसको यहाँ से पकड़ के यहाँ पे ले आना है इस तरीके से। उसके बाद हमें विकास के थ्री वन टैग तक जाना है। थ्री वन टैग तक हम गए और फिर से इसको प्लस हो गया ये, तो इसको यहाँ तक ले आना है। उसके बाद हमें क्या करना है, नीचे जो हमारा प्लीज़ वाला था उस पे लेके आना है। तो ये प्लीज़ के पी पे लेके आना है हमें। तो हम इसे पकड़ के यहाँ पे ले आएंगे और उसके बाद हमें इसे पूरा एंड तक लेके जाना है। तो हम इसे पकड़ के ऐसे यहाँ तक ले आएंगे और फिर हल्का सा आगे करके इसको यहाँ पे छोड़ देंगे या डन करके देखते हैं। आपको वीडियो देखता हूँ कैसी लगती है। ये देखिए, welcome to my channel Vikas three one tech, please subscribe, ठीक है। तो इस तरीके से ये बन गई आपकी वीडियो हाथ से लिखने वाली। ये देख सकते हैं आप कितनी अच्छी लग रही है, जैसे हम हाथ से ही लिख रहे हैं। तो इस तरीके से आप अपनी मोबाइल फ़ोन से ही kinemaster एप्लीकेशन का यूज़ करके हाथ से लिखने वाली वीडियो को पाँच से सात मिनट के अंदर बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अब आपने अच्छे से सीख लिया होगा कि आप किस तरीके से अपने मोबाइल फ़ोन का यूज़ करके ही हाथ से लिखने वाली वीडियोस को बना सकते हैं। सिर्फ एक एप्लीकेशन आपको यूज़ करनी है। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी, कोई भी क्वेश्चन है आपके माइंड में, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे एक लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.